हे दोस्तों, what's up and welcome back to my channel. First step में आपको जो आपकी फ़ोटो है उसको Lightroom एप्लीकेशन में शेयर कर लेना है। Then आप लोग को इस टूल्स के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा इंक्रीज करना है, सेकेंड वाला ऑप्शन प्लस सेवेंटीन में रखना है। उसके बाद आपको हाईलाइट्स को थोड़ा डिक्रीज करना है, माइनस ट्वेंटी टू में रखना है। उसके बाद आपको शेडो को थोड़ा इंक्रीज करना है, प्लस थर्टी फाइव में रखना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाला ऑप्शन व्हाइट्स को थोड़ा डिक्रीज करना है, वाइट्स को माइनस इलेवन में रखना है। उसके बाद आपको ब्लैक्स को थोड़ा डिक्रीज करना है, माइनस ट्वेंटी थर्टी वन में रखना है। उसके बाद आपको इस टूल्स के ऊपर क्लिक करना है। Then आपको टेम्परेचर को थोड़ा इंक्रीज करना है, प्लस टेन में रखना है। उसके बाद आपको वाइब्रेंस को थोड़ा इंक्रीज करना है, ट्वेंटी प्लस आपको रखना है वाइब्रेंस को, ट्वेंटी एट में थर्टी में रखना है। उसके बाद आपको सेचुरेशन को थोड़ा इंक्रीज करना है, प्लस सिक्सटीन में रखना है आपको। उसके बाद आपको तीन को थोड़ा इंक्रीज कर लेना है, प्लस एट में रखना है आपको, तीन को फोर में रखना है प्लस। Then आपको इसके ऊपर क्लिक करके आपको रेड की सेचुरेशन को थोड़ा इंक्रीज करना है, प्लस सेवेंटी वन में रखना है। उसके बाद आपको ऑरेंज कलर के ऊपर क्लिक करके ऑरेंज की सेचुरेशन को थोड़ा डिक्रीज करना है, माइनस फोर्टी फाइव में रखना है। उसके बाद आपको लुमिनेंस को थोड़ा इंक्रीज करना है, प्लस फोर्टी के अबोव आपको रखना है, प्लस फिफ्टी में रखना है। उसके बाद आपको येलो कलर के ऊपर क्लिक करना है। Then आपको येलो की ह्यू को फुल डिक्रीज करना है। उसके बाद आपको सेचुरेशन को फुल डिक्रीज करना है येलो कलर की। उसके बाद आपको ग्रीन कलर के ऊपर क्लिक करना है। Then आपको ग्रीन के ह्यू को भी फुल डिक्रीज करना है। उसके बाद आपको सेचुरेशन को भी फुल डिक्रीज करना है ग्रीन कलर की। Then आपको लुमिनेंस को थोड़ा इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको ब्लू कलर के ऊपर क्लिक करना है। Then आपको ब्लू की सेचुरेशन को थोड़ा इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको इस वायलेट के ऊपर क्लिक करके वायलेट के ह्यू को थोड़ा डिक्रीज करना है, माइनस थर्टीन में रखना है। Then आपको सिंपली कर देना है डन। डन करने के बाद आपको इस टूल्स के ऊपर क्लिक करना है। Then आपको इसकी शेडो की ह्यू को आपको टू थर्टी के आसपास आपको रखना है, प्लस टू थर्टी में रखना है। उसके बाद आपको सेचुरेशन को फोर्टी फाइव प्लस रखना है, आपको फोर्टी सेवन में फोर्टी थ्री में रखना है। उसके बाद आपको नीचे जाना है। Then आपको लुमिनेंस को थोड़ा डिक्रीज करना है, माइनस सिक्सटी के अबोव आपको डिक्रीज करना है लुमिनेंस को, माइनस सिक्सटी एट में रखना है। उसके बाद आपको ब्लेंडिंग को प्लस हंड्रेड में रखना है, फुल इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको बैलेंस को थोड़ा डिक्रीज करना है, माइनस सेवेंटी के अबोव आपको डिक्रीज करना है बैलेंस को।
सेवेंटी सेवन सिक्स में रखना है। उसके बाद आपको ऊपर जाके सिंपली कर देना है डन। डन करने के बाद आपको इस टूल्स के ऊपर क्लिक करना है नेक्स्ट। देन आपको क्लैरिटी को थोड़ा इंक्रीज करना है, थर्टी के अबव इंक्रीज करना है, क्लैरिटी को प्लस फोर्टी में रखना है। उसके बाद आपको डीहेस को थोड़ा इंक्रीज करना है, एट में रखना है। उसके बाद आपको विग्नेटिक को थोड़ा डिक्रीज करना है, माइनस थर्टी के आसपास आपको रखना है विग्नेटिक को, विग्नेटिक को थर्टी के आसपास रखना है, माइनस थर्टी वन में रखना है। उसके बाद आपको मिड पॉइंट को थोड़ा इंक्रीज करना है, आपको सिक्सटी वन में रखना है मिड पॉइंट को। उसके बाद आपको फेदर को थोड़ा इंक्रीज करना है, सिक्सटी, सिक्सटी सेवन में रखना है। देन आपको सिंपली नीचे जाके इस टूल्स के ऊपर क्लिक करना है नेक्स्ट। देन आपको शार्पनिंग को थोड़ा इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको नीचे जाके नॉइस रिडक्शन को थोड़ा इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा इंक्रीज करना है, नेक्स्ट वाला ऑप्शन। कॉन्ट्रास्ट को इंक्रीज करने के बाद आपको लास्ट आपको कलर नॉइस रिडक्शन को थोड़ा इंक्रीज करना है, प्लस फोर्टी में रखना है आपको, थर्टी नाइन में रखना है। देन आपको कर देना है डन। तो एडिटिंग कंप्लीट हो गया, तो आप बिफोर आफ्टर करके देख सकते हो फोटो पहले कैसा था और अब कैसा यूनिक और ब्यूटीफुल हो गया है देखने में।